और लेवर पार्टी की की जीत हुई है तो चार सबसे अधिक सीटों से जब किए 350 सीटे हैं तो चार सबसे अधिक सीट自 therefore party कि जीत हुई है तो रिशी सुनक के हार से और लिवर पार्टी की जीत से भारत पर क्या प्रभापड़ेगा भारत को thousands संबंद में फाइदा होगा या नुक्सान होगा कि संपुर्ण जानकारी देगे आपको इस वीडियो में तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेर कर दीजिए और चैनल को अभी ते सस्क्राइब नहीं किये तो सस्क्राइब कर ले जिस प्रकार की इन्फार्मेटिव वीडियो आपको समय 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 से मिल पाए सबसे पहले मैं आपको यह बता दू कि ब्रिटेन का पीएम कैसे चुना जाता है, प्रधानमंतरी ब्रिटेन का कैसे चुना जाता है। तो सबसे पहले पार्टियां जिस प्रकार से भारत में पार्टियां अपने नेता चुनती हैं प्रधानमंत्री परध के लिए नेता का उमीदवार कोण होगा? पूरे देश भर गुमकर परचार करता है अपने सरकार के लिए और अपनी सीटों के लिए वूट बाथ- होता है उसके बाद आं चुना होता है जिस प्रकार से भारत में Souls में प्रकार से भारत में संख्यां उढ़िक है जब्कि ब्रटेन में कम है भारत Mountains ृछը तान्वे करोण से भी एथिक मत दाता है जब कि बृटेन में केवल 6 करोण के आसपास इंद आता है तो वैलेट पेपर से चुनाव होता है उसके बाद चुनाव संपन हो जाने के बाद सदन में जो बहुमत प्राप्त दल का नेता होता है उसे प्रधानमंत्री चुना जाता है अब हम आपको समझा दें कि भारत के और बिटेन के संसदी प्रडाली में मुख्य अंतर क्या है देखिए जो संसदी प्रडाली होती है संसदी प्रडाली केंद्र वह राज्यस्तर पर होती है केंद्र अस्तर पर भी होती है और राज्यस्तर पर भी होती है केंद्र अस्तर प कि अनुछित 163 और 164 यह राज्य अस्तर पर संसदी प्रडाली के बारे बात करता है संसदी सरकार जो होता है इस सरकार को कैबिनेट सरकार भी कहा जाता है कैबिनेट सरकार या क्योंकि इसमें कैबिनेट मंत्री विभिन्य प्रकार के कैबिनेट मंत्री चुना जाता है और वो कैबिनेट मंत्री सरकार चलाते हैं अपनी योजनाओं के माध्यम से तो कैबिनेट सरकार भी कहा जाता है उत्तरदाई सरकार भी कहा जाता है वेस्टमीन्स्टर माडल इसे बोलते हैं झाल कि शुप осв से गई है इसलिए अधिकादि भारत में संसेदी प्रकार है उसी प्रकार से ब्रि टेन में किया गया संसधी प्रलाली को भारत में उसी प्रकार से कनाड़ा में संसधी प्रलाली जपान में भी संसधी प्रलाली पाई जाती है लेकिन भारत और ब्रिटेन की संसदी प्रडाली मे अंतर क्या है कि अगर ब्रिटेन से ही ग्रहन की गई, तो भारत की संसदी प्रडाली में समाँता तो बहुत अधिक होगी लेकिन कुछ अंतर भी हो सकते हैं तो भारती संसदी प्रडाली और बिटेन की संसदी प्रडाली में अंतर क्या है तो इस अंतर को देखते हैं सबसे पहले देखिए भारत में जो है संसद में भारत की जो संसद होता है उसे संसद बोलते हैं पारलियमेंट बोलते हैं जिसमें राज्य सभा और लोग सभा होती है राज्य सभा अपर सदन होती है और लोग सभा लोवर सदन होती नीचली सदन होती है उसी प्रकार से ब्रिटेन में जो संसद होता है उसे पारलियमेंट बोलते हैं या वेश्ट मिन्स्टर बोलते हैं वेश्ट मिन्स्टर बोलते हैं वेश् यह Heart लाडस उजच सदन है इस प्रकार से यहां लोगसभान में निमिन सदन है तो लगभक so मैं भारत में ब्यवस्था गड़तांत्रिक वह श्ता होते यह राज Sarah Partner करन की देश होता है जो वनसानुगत होता है उसे चुना नहीं जाता है भारत में संविधान की सरोचता है हम सरोचता के बारे में अगर बात करते हैं तो तीन प्रकार की सरोचता प्रमुगुरु से देखने को मिलती है एक वहां जहां पर संसत की सरोचता है संसदी जहां सरोच है एक ऐसी प्रिश्टिती मिलती है जहां पर न τो संसले नाय पाली का संवतारोचा संबीधान संवता की स्ल सकता है तो इसलिए भारत में संफारोचता की बनाती वही संवतान में हो जाता है और रोश गुठार है preço किर रूझता सब्सक्राइब है भारत में लिख्षित इस निरम संभिधान आप लिक रिक कर और निर्माण किया गया है उसका एक दिन निरमार किया है और लागू किया जैसे 26 नांबर 29 99 को लागू किया कर बन कर तयार हुआ था और 26 270 लागू कर दिया गया था जानते हैं भारत संबिधान लिखित और नीर्मित संबिधान a जह कि-स संबिधान का मतलब जिस संबिधान सके अधिकांस प्रधान लिखीत रूपमें नहीं होत consent पारणे होते हैं उसे ही संबिधान जब इसे जासिक परमपराओं की रूप में होगे लिखित रूप में नहीं होगे तो सीधी सी बात है कि धीरे धीरे उसका विकास होता जाएगा परमपराएं बनती जाएगी तो इसलिए भीक के लिए नरेंद्र मोधि प्रधान मंत्री लोग सभा से हैं लेकिन इससे पहले प्रधान मंत्री थे डाक्टर मर मोहन सिंग वह राज सभा से प्रधान मंत्री थे तो बहुमत तो लोग सभा में ही होना चाहिए जो बहुमत दल करनेता है उसका बहुमत तो लोग सभा में ही होन सदन हाउस आप कामन्स से ही होना चाहिए हाउस आप लाट से नहीं होना चाहिए एनि कि हाउस आप कामन्स में बहुमत विप्रप्त होना चाहिए और खूद प्रधान मंत्री की सदन में से Rechtsis राजय सभारम की राज सभान में से मंपर सब्सक्राइब बनाए जा सकता है सैक्य ब्रिटेन में केवल संसद के सस्यों को ही मंत्री बनाया सकता है मैं संसद है उन्हें मंत्री नहीं बनाया जाता है भारत में भीपक्ष का नेता बिपक्षी दल होता है और विपक्ष का नेता होता है उसे बिपक्ष का सरकार के मंत्री होते हैं उन सभी मंत्रियों के सम्तुल एक सदस से खड़ा कर दिया जाता है विपक्ष के द्वारा जो उन मंत्रियों की कारियों पर नजर रखते हैं जैसे कि अगर सरकार का मंत्री है तो बिपक्ष के द्वारा एक सदस्य खड़ा कर दाईगा जिसका काम होगा सरका के मंत्री पर नजर रखना और वहीं काम होगा उसका व्माहीर हो जाएगा और जो अगली बार उसकी सरकार बनेगी तो उसको ग्रीमंत्र बना दिया जाएगा यह एक्जाम्पल है इस प्रकार से सभी मंत्रियों के सम्तुल्य विपक्ष का एक सदस्य होता जिसे सैडो मंत्री को बनाया है बीडियो जाकर देख सकते हैं भारत बृटेन के बीच संबंध की क्या होगा केरिश्टार मार्ग जो लेबर पार्टी के नेता है वो प्रधान मंत्री बनेगे और जब भारत बृटेन के संबंध किस प्रकार से बिगड़ेगा यह इसके संबन्द में अगर हम बात करें तो लेबर पार्टी पहले से लेबर पार्टी के संबंध भारत से अच्छे रहे हैं जब भारत की सतंत्रता चल रहे थे उस समय भी लिवर पार्टी ने इसके समर्थन क्या था भारत के आज़ादी के शाध्येसन भी किया था बादी ने तो यहां लेकिन 2019 में एक प्रस्ताव पास क्या था 2019 में एक अधिवेशन हुआ था जैसे हर पार्टी का अधिवेशन होता है वहां भी उनका अधिवेशन होता है तो 2019 में एक अधिवेशन होता है अधिवेशन हुआ जिसमें प्रस्ताव पास किया गया और प्रस्ताव पास किया गया का कस्मीर के मुद्दे पर कि कस्मीर में मानुवी संगट की स्थिति आ गई है और मानुवी संगट की स्थिति आ गई इसलिए कस्मीर को आत्म निरने का अधिकार मिलना चाहिए कि कस्मीर स्वयंग निरने लेगा कि वो किसके साथ रहेगा भारत के साथ है पाकिस्तान के साथ या सवतंत्र रहेगा तो स्वयंग निर्ण लेगा हालांकि इस चीज से कियर इस्टर्मार जो है कियर इस्टर्मार जो लेवल पार्ट्रेवर पार्टी के प्रमुक्नेता थे उन्होंने इस बयान से खुद को दूर् कर लिया था और उसने कहा कि कसमीर भारत और पाकिस्तान का आप झायोः किसमीर भारत और पाकिस्तान का आपझी मरे और इसमें international इंटरफियर की कोई जरूत है नहीं तो एक तरह से खञटास थोड़ा सा देखने को मिली लेकिन फीर उस घाव पर मरहम छिरक दिया गया था इस्टार्मर के द्वारा जो अभी फिलाल प्रथान्मंत्री बन रहे हैं तो कियुए इस टर्मर का जो वादा था प्रथान-मंत्री बनने से पहले वह यह था कि भारत के पर समझा लंका कि बिद चौन फर निव्ही बन अभी बना हुआ है इसमें 26 बिंदु आपर उस्धार संजं पर दोनों देस लह्त हैं लेकिन दो ऐसे अभी विप रमुख मुद्य हैं जो आईटी सेक्टर और वीजा को लेकर इस पर आपसी मद्भेद बना हुआ अभी भी 2003 तक भारतर ब्रिटेन के संबंध को भारतर ब्रिटेन के बीच बेपार को दो गुना करने का लक्ष भी दिया था इन्होंने और वैद प्रवासियों के संख्या को कम करेगी सरकार इन कि तो इनके भारत के लोग भी रहते हैं और अब धरूब से रहते हैं तो देखना यह आगे कि क्या करते हैं अपने वादे पर कितना खाला रताते हैं हम आपको लेव के किविनेट के बारें बता दें यह कीरेश्ट आर्मर्य रहे मिनिश्टर यह अंजला रैणर है दिट्कि प्राइब मिनिश्टर और यह सभी जो रिए कि अन्य जो है के immersive है तो यह सब मीनिश्टर है कैविनिट प्रकार के मिनिश्टर है एक क्वेशन पूछा जा रहा है इस क्वेशन का आपको ज़्वाब देना है कमेंट खाम यूच्य यह है कि मुद्धन Dieu ब्रिटेन का प्रधान मंत्री किस पार्टी से था भारत की अजादी के समें ब्रिटेन का प्रधान मंत्री किस पार्टी का था कंजर्वेटिव पार्टी लेवर पार्टी लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी या इन में से कोई नहीं इस कोशन का अंसर आपको कमेंट बाक्स में दाना है वीडियो को लाइक कर देजिएगा और चैनल का वित्य सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो जिससे इस प्रकार की इंफार्मेटिव वीडियो आपको समय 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 मिल पाए द्रोण जीए सिरसर संटर के साथ बने रहने के लिए आप सभी का दिल से बद्धने बाद